हे अगस्ति मने देश पची पोशा सुगल पुर्णिमा को दिन आयो रह पारवत दिली विश्ण को पदेश अनुसार सक्खी समेद भई हाथ खुट्टा का नम काटी इस्नान गरी पवित्र भई एक भक्त रही एक चित्त रही नित्यम ध्यान न काल्मा स्री महाधेप को पुजा गर्न लागिर। महिना दिन पूरा भयर माग सुखल पुर्णिमा को दिन आयो। संपुर्ण सामागरी दयार गरी। स्री सुस्तानी परमेशरी को विदी पुर्वक पुजा ध्यान जप र स्तोत्र बाठ गरी। देवराज इन्द्र ले तियो समचार पाहेर देवता हरुशयद भने हे देवता हो। अब पापिष्ट तारकाशुर को ना सुनी समय आयो। कि नेकी इमाल ले परवत की पुत्री भारवतिले माधेप स्वामी पाये पछी। उनका घर्वबाट पुत्र जन्मने चन। तिने कुमारले आमरो सत्रु तारकाशुर देत्यलाई मारी दिने चन। अनी आमी अमरा ओती प्राप्त गरी राच्य सुख भोग गरूला। फिरी महादेप सत्यदेवी मर्नाले सोक गर्दै संपुन प्रिधिवी भ्रह्मन गरी शकेरा। उत्तरा पंथमा गई काम, क्रोध, लोब, मोह, त्यागी संपुन इंदिया। तिने नेत्र बंदा गरी किवल परब्रह्मा। परब्रह्मा मां जित्त लगायरा ठुलू कष्ठाले तपस्या गरी रहे काचा। आता महादेप लाई तपस्या बाटा यूत्त गराई। फिरी काम, क्रोध, लोब, मोह, मल्याउनी उपाय केचा। येती सुरराज ले भने को सुनी। देपता हरुले भने हे देवेंद्रा, ये काम गरना काम देप भायग और कसाई ले सकताई न। आता कामदेव गई, महा देव को रिदय में काम बाण प्लाहर गरे राऊँ अने येती देव तो हरु को कथन सुनी, देवेल लाने स्विकार गरी कामदेव लाई डाकन तुरूंत बायु लाई पठाई बायु पणि ततकाल गएर कामदेव लाई इंद्र को आग्या सुनाई लेर आये अने कामदेव ले इंद्र लाई बने इंद्र ले मलाई क्ये काम ले डाकन भयो बने सोधे पचे इंद्र ले भने हे कामदेव सत्य देवी मरनाले मादे बुत्तर पंथामा गई काम क्रोध लोब मोह त्यागी संपूर्ण इंद्रिय रोकेर परब्रम्मामा चित्त लगाई तपस्या गरीर ही का सन महादेव बिना यो संसार को रक्षया कस्ले गरला अता तिमी त्याहा गई महादेव लाई काम भाण हानी फेरी काम क्रोध लोब मोह माल्याओ इती सुरहंद्र को आग्या सुनी हुँचा बनी अपनी पत्नी रती समेद भाई उत्तरा पंथा मा गई हे अगस्ते मनी कामदेव त्याहा पुगेर पोहिले सीवलाई सस्टंग दंडावत गरी सरराज को आग्याले काम भाण कान सम्म खाईची मरम स्थान मा ताकेर प्रहार गरी अनी महादेव ले था पाहेर क्रोधित भाई सस्र आखा उगारेर फिरना साथ तिने नेत्र वाट अग्निका ज्वाला इसकी कामदेव लाई बस्म पाणे निया तब कामदेव किस्त्री रतिले आपना स्वामी बस्म भाई को देखी अने एक प्रकारले सूप करदेई शिवा जी को पाव मा परेरे बिंती करें हे प्रगो यो अपराद मेरो स्वामी को हुई न देवराज को आज्याले हजुर को हृदयाई मा काम बाण प्रहार गरे को हूँ हे जगदीशूर मा देखी प्रसंद भही स्वामी दान दिन नहौश हे संभौ हजूर दुष्ट जनको सम्हार् साथु जनको रक्ष्यागर्ने इस्ता हधुरलाई को टी कोटी नमस्कार हजूर को इस्तुती गर्न से स्नागर सरशोतिले पनी सक्तै ननamentsने मह जश्तिले कसरी सक्ने छुः हे भक्त बस्चल, मलाई विदुवान तुल्याई मेरो स्वामी को जिवन दान देर मलाई संतुष्ट पार्मुहवस। रतिले येसरी स्टुटी गरेको सुनी बाहदेवलाई दया लागेदर आज्या भयो हे रति येस जन्ममा अभा तिमी स्वामी पाउन सकता ही ना। द्वापरी क्यो अंत्यमा अंत्यमा भग्वान विश्मुले अवतार लिनेशन। तिम्रो स्वामी तिने क्रिष्ण का पुत्र प्रधिम्न भहेरा जान्मन लिनेशन। अनि तिमी दुबाई को भेठ हला अईले दुख्ष नमाने गार जाओ। महादेबली इती आक्या भैको सुनी। रतिली जुआ आक्या भनी सिवजिलाई तंडावत प्रणाम करी घर फिरिन। तेश पथी महादेबली सतिलाई समझी कहा जन्म लीन गयन भनी ध्यान द्रिष्टिले बिचार गरदा। हिमालाई की पुत्री पारवती भैर जन्मी स्री महादेब स्वामी पाउँ बनी। नाना तिर्था मर्त जब आधी गरेकुर। विष्णु को बदेश ले स्री सुस्थानी परमेश्वरी को मर्त गरन लागेको था पायर। अब थिनको चरित्र हिर्दचु बनी देवेंद्रको रूप धारन गरी। हात्मा बजर ली। एरावत हात्ती मा चडेरा पारवतीले बर्त गरी को इस्थान मा पुग्णु भै। मा अधेव कस्तो समयमा तेहां पुग्णु भैवने। सम्पुर्ण बर्त गरी शकी आत्मा अरघल लीर है शोरी। निरांजन निराकार रूप हजु लाई कोटी कोटी नमसकार। सम्पुर्ण बर्त पनितीमी स्रिष्टी इस्थीती समार गरनी पनितीमी। पंच महाभूत्र सत्तु रज तम त्रिगूर पनितिमी यो समस्त ब्रह्मन्ड का आत्मा स्वरूप भैकी रा आधी सक्ती पनितिमी काल स्वरूप मा पनितिमी आधी मध्य अंत्य पनितिमी इसती अब्यक्त स्वरूप भैकी तिम्रो गुणगान गर्ना चेश र सरसोतिले पनी नसक्केको मकसरी शक्नेचु मेरो पुजाले प्रसन्न मुनाहोस बनी अनेक प्रर्थाना करे र प्रसाद जिक्तन लागी को बेलामा इंद्र स्वरुब महादेव प्रुपलुक का पुग्णु भऎयो, तब पार्वतिले देखे र एथा युग्ये सत्कार गरिन हे देवराज के कामले आउनौं भऎयो, आग्या होसłem, पनिंद्र, इंद्र स्वरुब महादेव अग्या गर्नु होँच हे पारवती, तिम्रो स्रद्धा भक्ती देखेर मप्रसन भई, महादेव स्वामे पाउन भने तिमीले यो भरत गर्यों, तरा, तिम्हादेव कस्ता चन भने, बहुला जस्तू, महा निरहिनी नाक को गहना लगाएका, बाक को जाला कम्मर मा बेरेका, भूद प्रेत प्रथम ग बूडो गोरू माती चलेका, दायने हात्मा डमरू, र बाया हात्मा तिरिशूल लिएका, बीज भांग धत्तूरू खाई, तिरे लज्ज जई धुल्नी र, अघोर मुर्ति भई समसान मा बास गर्नी, तिम्ही भने येस्ति परम सुन्दरी छो, येस्ति सुन्दरी लाई, तिस्ता महादेब स्वामी कदापी योग्य साईना, मा संपूर्ण देवता को राज, बुरू मलाई, स्वामी तुल्याई, सुर्ग की रानी भएर, अलभ्य सुख भोग कर, येति इंद्र सुरू महादेबले अज्या भई को सुनी, पारवती रिशले, चूरु भई मन्ना हे पापिस्टा, इंद्र, मैले एस्तो स्री स्वस्थाने परमेश्योरी को बर्त गरे को स्थानना आएरा, महादेब को निंदा गरेओ, मा यो सहना सकती न, अब मा तिमिलाई स्वाब दिन चुवानी, स्वाब दिन तयार भई, इंद्र सुरू महादेब डराई, हे पारवत मैं इंद्र भई न, तिम्रो चरित्र हेर न, इंद्र को रूप धारन गरिया आएकमो, धन्ने, तिम्रो भक्ती, तिम्रो तपस्याले मा संतुस्थ दमय, मनी आपनो जोती सुरूप को दर्शन देनुवायो, तर पारवतिले महादेब को दर्शन पायर मनमा अनन्द मानी, सस प्रणाम गरिन, हे जा गदिशोर, मैले अनेक भर्त, दान, एग्या, जोप तप करे, तैपनी अजोर को दर्शन पायर, आजा बैकुन्थ नाद, विष्णु को उपदेशले, गरेका स्री सुस्थानी परमेश्वरी को भर्त को प्रभावले, अजोर को दर्शन पायर, अव सुस्थानी परमेश्वरी को पर्शाद दिनु, कन्यादान दिन, कन्यादान भईको सैन, कसु गरों, बनी विंती गरिन, अनी माधे प्रसन भई, पारवती, कन्यादान लिनु, इमालय परवत को घर मा जानु भयो, इमालय परवतले माधे आउनु भईको देखी, आपनी प अमेन कासीत बने हे इस्त्री आमें धन्ने रहे छों। बार्बती कन्यादान लेन स्वय महाधेप आउनु भयो। अब कन्यादान को सानागरी तयार मारा बने अराय। अने बसिष्ट आदे रिशी जोती सरुलाई डाकी लगन को विचार गरेर अक्षे तरिती आको दीन लगन ठाराय। संपुर्ण, देवता, रिशी, एक्ष, गंदर्ब, किन्नर, नैत्य, नाग, अफसरा को बस्थित भई एग्ये मां बसे। ब्रह्माजी एक्जे गरावन लागे, अन्य ब्रामण हरू बेद पाठ गरन लागे, अफसरा हरू नाज गान मां लागे, धेव कन्या, एक्षे कन्या, नाग कन्या, नैत्य कन्या आधी, नाना बस्त्र अलंकार पईर्याई। उभन्दा उरामरी बनी पारवती को कन्यादान दिये को हर्न लागे का थी। इमालाई की पत्नी मेनकाले बनी पारवती लाई सुगन्दा लेपन गराई। इरा मोती मनी माडिक्या आधी रत्न जडेका, गहना आरू बस्त्र हरू पहिराई। सिंगारी राखी की थी। तेस बकदमा पारवती भन्दा रामरी वितिनै लोकमा कोही पनी देखिये नान। मंगल गीद गरी हात्मा जो तील कूस ली हिमालायले पारवती को हात समाती। मेनकाले शुबर नको कमंडलुले जल धारा दी। कन्यादान को संकल्ब पड़दा हिमालायले शुदी। हेई शोर। येश शुबर लग्नमा मा आपनी पुत्री कन्यादान दीना तयार छो। अजुर। को गोत्र की हो। बिना गोत्र ले गरेको काम अधुर हुँचा। रो शुबर काम को फल पनी प्राप्त हुदेईना। अनी सास्तहुर। को कथन छा। इमालाईको येश तो वचन सुनी माधेव कही पनी उत्तर दीना न सकी। लाज मानी अदो मुख करी रन भय। इमालाईले पनी पार्वत्तिको हाद समाथी माधेव को वोकमा एरी रहे। विष्णु प्रभित्य समस्त देवता एक्ष्य किल्णर गंदर्व तैंत्य नाग आदी कसाईले पनी त्यो येसे हो भन्न सके नन। त्यसे मौकमा नारदमनी सतिदेवी को हाल को एंत्र बनाई सिव गीत बजामुदै गामुदै इमालाईका आई पुगे। जबही कुराश्विने पची भने हे गिरी राज जो सम्पूर्ण ब्राह्मांड को स्रिष्टी इस्तिदी समार करद चन। जो अहली हे उटा चन। ता पनी आपनु माहली ब्रह्मा विष्णु मैस तीने रुप का बंद चन। एदी आधी प्रूसी नही हुन इनका माता पिता पनी चाहिना जात पनी चाहिना गुत्र पनी चाहिना। सर्व व्यापी इनई तित्ती स्कुटी देवता का माता पिता पनी इनई फेरी चोद भमन्ना भहेका समस्त। जिभात माका हृदय मा बसीर पाप पुंडि को साची भही रहेका पनी इनई। निराकार निरंजन पनी नई इस्ता इस्वर को महिमा बणन गरन अजार जिप्रा भहेका। सिस्नाग्र सरसुतिले पनी नसके को मकसरी सकोला। अता संका नमानी जगदिशोर मादेवलाई पारवती कन्यादान देव। नारदमुनिले एती भनेको सुनी संपुर्ण देवता एच्छा गंदर्व किन्णर नाग आधी नारदमुनिले सत्ति भन्ने अन्ने समर्थर गरी। अनी इमालाईले मादेवलाई पारवती कन्यादान दी। पार्वतिली माधेवको गलामा फूलको माला पहिराईन र तीन पलता प्रदच्छना गरी पावुमा धोगी दिन हिमालाईले पनी आयेका जती सबई देवता एक्छ गंदर्व किन्नर नाग आधिलाई बोशन गराई युद एथा योग्य दक्छना दि तीस पच्ची सबईले हिमालाई सित भने हे हिमालाई तीमी धन्ने रहेशव। तीमी जहें भाक्य माने साथ दिव नव खंडमा पनी उन्न दुरलपशा। तीमीली संसार मा जन्म लेकु सफल भाय। कीने बनी जुन जगदिशोर महाधेबलाई कठोर तपस्याली पनी दर्शन गरना पाउना। उन्नाईलाई ज्वाई रूपमा बाय। आमी गृतार तभाय। अब विदा पाये आपना आपना आश्रमा जाने दिव। निम्मन्त्रणामा आयका सपईले एती भनिपची हिमालाईली आधार पुरुवक सपईलाई विदा देर सबै आपना आपना आश्रमा जाना भाय। उपना एन्तु मंगलम्व सकल जगत मंगला लय। श्रिमान दिनकर किरण निवोधित नवनालिन दल निवेच्छन कृष्ण काले बर्षतु परजन्य। पृत्र पुत्रिन संतु पौत्रिन संतु पौत्रिन निर्दना सदना संतु जीवन्तु सरदं सतं। तत्रेव गंगा यमुनाच तत्र गोदावरी सिंधु सर स्वतेच तिर्थानि सर्वानि वसंति तत्र यत्राचु तोदार कथा प्रसंगह। या कुंदिन्दु तुशारहार धबला या सुब्रवस्त्रावृता। या वीनाबरदंडमंडितकरा या स्वेतपस्दमासना। या ब्रम्हाचुत संकरप्रवृतिवे देवैसदाबंधिता। सामांपातु सरश्वति भगवति नीसे सजाड्या पहा। काये नबाचा मनसेंद्रिय इर्वा बुद्धात्मनावा प्रकृति स्ववावात। करोमियद्यद्शकलंपरस्मै नारायनायेति समर्परियतत। ओम्श्री स्वस्थानी माता की जै। श्री नेपाल जननी की जै। अर्यॽण की जै। अर्य। अर्य। झाल